बोल्ड स्काईपर आपका स्वागत है दोस्तों देवशैनी एकादशी को शास्त्रों में बहुत विशेश माना गया है देवशैनी एकादशी के आरंब होते ही सभी प्रकार के शुपकार्यों में वीराम लग जाता है इस महीने देवशैनी एकादशी आशार शुकल एकादशी यानि 23 जुलाई 2018 को है देवशैनी एकादशी के दिन से देव उठनी एकादशी तक भगवान श्री हरी चार महीने के लिए पाताल लोग में शयंधेतू चले जाते हैं इसलिए इस चार महिने को चातुर मास कहा जाता है आईए जानते हैं देवशैनी एकादशी की व्रत कथा के बारे में एक बार धर्मराज युदिश्टिर ने भगवान श्री कृष्ण से पूझा था हे केशव आशार शुकल एकादशी का क्या नाम है इस व्रत के करने की विदी क्या है और किस देवता का पूझन किया जादा है श्री कृष्ण कहने लगे कि हे युदिश्टिर जिस कथा को ब्रह्मा जी ने नारद जी से कहा था वही मैं तुमसे कहता हूँ एक समय नारद जी ने ब्रह्मा जी से यही प्रश्न किया था तब भ्रह्मा जी ने उत्तर दिया था कि हे नारद तुमने कली योगी जीवों के उधार के लिए बहुत उत्तम प्रश्न किया है क्योंकि देवशैनी एकादशी का व्रत सब व्रतों में उत्तम है इस व्रत से समस्त पाप नश्ठ हो जाते हैं और जो मनश्य इस व्रत को नहीं करते वो नरक गामी होते हैं इस व्रत को करने से भगवान विश्नु प्रसन होते हैं इस एकादशी का नाम पदमा है इसे देव शैनी एकादशी, विष्णु शैनी एकादशी, आशारी एकादशी और हरी शैनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है अब मैं तुमसे एक पौराणी कथा कहता हूँ, तुम मन लगा कर सुनो सूर्यवंश में माधानता नाम का एक चक्रवाती राजा हुआ है, जो सत्तिवाती और महान प्रतापी था वो अपनी प्रजा का पुत्र की भाती पालन किया करता था, उसकी सारी प्रजा धन्धाने से भरपूर और सुखी थी उसके राज में कभी अकाल नहीं पढ़ता था, एक समय उस राजा के राज में तीन वर्ष तक वर्षा नहीं हुई और अकाल पढ़ गया प्रजान की कमी के कारण अत्यंते दुखी हो गई, अन्न के ना होने से राज में यग्यादी भी बंध हो गई एक दिन प्रजा राजा के पास जाकर कहने लगी कि हे राजन सारी प्रजा त्राही त्राही पुकार रही है क्योंकि समस्त विश्वगी स्रिष्टी का कारण वर्षा है वर्षा के अभाव से आकाल पढ़ गया है और आकाल से प्रजा मर रही है इसलिए हे राजन, कोई ऐसा उपाय बताओ जिससे प्रजा का कश्ट दूर हो राजा मानधाता कहने लगे कि आप लोग ठीक कह रहे हैं वर्षा से ही अनुत्पन होती है और आप लोग वर्षा ना होने से अत्यंत दुखी हो गए हैं मैं आप लोगों के दुख को समझता हूँ ऐसा कहकर राजा कुछ सेना साथ लेकर वन की तरफ चल दिये वो अनेक रिश्यों के आश्रम में ब्रह्मन करता हुआ अंत में ब्रह्मा जी के पुत्र अंगिरा रिशी के आश्रम में पहुँचा वहां राजा ने घोड़ी से उतरके अंगिरा रिशी को प्रणाम किया मुनी ने राजा को आश्रवाद दे कर कुशल शेम के पश्चात उनसे आश्रम में आने का कारण पूछा राजा ने हाथ जोड़ कर विनित भाव से कहा कि हे भगवन सब प्रकार से धर्म पालन करने पर भी मेरे राज्च में आकाल पढ़ गया है इससे प्रजा अत्यंत दुखी है राजा के पापो के प्रभाव से ही प्रजा को कष्ट होता है ऐसा शास्त्रों में कहा गया है जब मैं धर्मा अनुसा राज्च करता हूँ तो मेरे राज्च में अकाल कैसे पढ़ गया इसके कारण का पता मुझको अभी तक नहीं चल सका अब मैं आपके पास इसी संदेह को निवृत कराने के लिए आया हूँ कृपा करके मेरे इस संदेह को दूर कीजिए साथ ही प्रजा के कष्ट को दूर करने का कोई उपाय बताईए इतनी बात सुनकर रिशी कहने लगे कि हे राजन ये सतियुग सब युगों में उत्तम है इसमें धर्म के चारो चरण सम्मिलित है अर्थात इस धर्म में धर्म की सबसे अधिकुन्नती है लोग भ्रह्मा के उपासना करते हैं और केवल ब्रहमनों को ही वेट पढ़ने का अधिकार है भ्रामर ही तपस्या करने का अधिकार रख सकते हैं परन्तु आपके राज्ची में एक शुद्र तपस्या कर रहा है इसी दोश के कारण आपके राज्ची में वर्षा नहीं हो रही है इसलिए यदिया प्रजा का भला जाते हो तो उस शुद्र का वद कर दो इस पर राजा कहने लगे कि महराज मैं उस नेरप राध तपस्या करने वाले शुद्र को किस तरह मार सकता हूँ आप इस दोश से छूटने का कोई दूसरा उपाय बताईए तब रिशी कहने लगे कि हे राजन यदि तुम अन्य उपाय जानना चाहते हो तो सुनो आशार मास के शुक्लपक्ष की पद्मा नाम की एक आदशी का विधिपूर्वक व्रत करो व्रत के प्रभाओं से तुम्हारे राज्ज में वर्षा होगी और प्रजा सुक प्राप्ट करेगी क्योंकि इस एकादशी का व्रत सब सिध्धियों को देने वाला है और समस्त उपद्रमों का नाश करने वाला है इस एकादशी का व्रत तुम प्रजा सेवक तथा मंत्रियों सहित करो मुनी के इस वचन को सुनकर राजा अपने नगर को वापस आया और विधी पूर्वक पद्मा एकादशी का व्रत किया उस व्रत के प्रभाव से वर्षा हुई और प्रजा को सुक पहुँचा अता इस मास की एकादशी का व्रत सब मनुश्यों को करना चाहिए ये व्रत इस लोक में भोग और परलोक में मुक्ति देने वाला है इस कथा को पढ़ने और सुनने से मनुश्य के समझत पापनाश को प्राप्थ हो जाते हैं तो ये थी देवशैनी एकादशी पर सुनी जाने वाली पौरानी कथा इसी कथा के साथ बोल्ड स्काई पर अभी के लिए बसितना ही